हाई दोस्तों वेलकम टो आडव्य रिव्यूज और मोटिवेशन मेरा नाम है रोहन आज हम बात करने वाले हैं ओरियंटल बुटानिका के ऐलोविरा फेस वाश के बारे में दोस्तों इस फेस वाश के बारे में सबसे पहले मैं अगर इंफोर्मेशन दू तो वह बुरा पहले मैं आपको बताऊंगा कि अलोविरा हमारे स्किन की लिए क्लैंज रखता है सथी में नदुल कोई भी प्रकार के पिंपल्स या अशने को आने से बचाता है हो सबसे पहले आपको क्या काम करना एंड को लाताँ आपको इस वाष यूले में और क्या क्या बटाँगा और इस सबसे पहले इंपौर्टनड फैक्टर price 8.99 रुपीज का आता है भाईया अच्छा प्रोड़क वाप रोगे तो ही अच्छा results आपको मिलेगा so इस face wash को आप सभी skin type के people use कर सकते हैं ऐसा है नहीं कि मेरा face dry skin type का है या मेरा face oily skin type का है तो इसमें कोई फरक नहीं पड़ता है कि मैं कौन से type का face wash use करूँ because ये all skin type के लिए useful है अभी एक बात करता हूँ इस face wash में क्या-क्या अच्छे गुण है सबसे पहले तो आपकी skin को ये clean करेगा acne आने से रोकेगा और सबसे important बात ये face wash आपको pure form में मिलता है इसमें ना sulphate से ना paraben है मतलब ये sensitive skin वालों के लिए longer run के लिए बहुत अच्छा product है दोस्तो और एक बात आपको कहना चाहूंगा oriental botanics ये company है ये ऐसी एक company है market में जो chemicalized based के ingredients नहीं बनाती है और अगर मैं बात करने चाहूँ तो देखो ये face wash कुछ ऐसे दिखता है आपको aloe vera का जो pulp है इसमें आपको दिखेगा इस face wash में aloe vera का pulp दिखेगा आपको अगर dark circles की problems है अगर आपको acne की problem है आपकी skin साफ नहीं हो रही है तो ये product बहुत दमदार है आने वाले videos में अगर मैं इसका comparison गानियर के तीनों face wash के साथ कर लूँ तो आप चोकिया मत ये शायद से winner ठेर जाए अभी इसको मैं use में ला रहा हूँ आप देखते हैं इसके results के से फिर उसके बाद मैं आपको इस product के बारे में information दे सकता हूँ तो ये था oriental botanics का product face wash जो था वीडियो को like करना भूलिये मत एक request कर रहा हूँ please 10k subscriber लेके जाने और ये product कैसे लगा मुझे जरूर बोलिए अगर आप use कर रहे हो तो 10k subscriber अपना एक ही aim है और साथी में अगर ये खरीदना है try करना है तो इसके link मैंने description में दे रखी है और यार बहुत नाराज हूँ आप लोगों से Instagram पे follow नहीं करते हो कभी तो follow कर दिया करो यार Instagram पे आपको पता नहीं उसमें मेरे stories आते हैं आप देख सकते हो और अगर आपको कोई doubt है तो वो भी आप पूछ सकते हो So bye bye, it's Ron Vakchur is signing off ये वीडियो कैसा लगा मुझे जरूर बोलिए Bye, love you all